मुवी अन्बॉक्सिंग लेकर आया है दि टैक्सस चेंसों की आगे की कहानी यहाँ पर हम एक गर दिखाये चाता है यहाँ पर एक फैमिली रहती है इससा फैमिली में ग्रेंट पाप, मदर और उसके तीन बेटे होते हैं सबसे छोटे वाले बेटी का आज जन दिन होता है उसका नम जड़ था इसके लिए केख लाया चाता है इसके बाद हमें यहाँ पर एक आदमी दिखाये चाता है जिससे इस फैमिली ने बांद कर रखा था उनका ये कहना था कि ये आदमी यहाँ पर चुड़ी करने आया है इस के बाद सबी लोग अपने बेटे को एक चेंसों गिफ्ट में देते हैं और अपने चोटे बेटे को कहते हैं कि तुम इस चेंसों की मदद से इस आदमी को मार गिराओ दूसरा भई चेंसों को चलू कर देता है और जेट को पकड़ा देता है लेकिन जेट एक मासूम बच्चा था वह उस आदमी का कतल नहीं कर पाता और चेंसों नीचें फेक देता है तब ही उसकी माँ उसे कहती है क्या तुम इतना चोटा काम भी नहीं कर सकते अपने दादा जी से कुछ सीखो तुमारे दादा जी कितने अच्छे सीनियर किलर है इसके बाद उसके दादा जी कहा थोड़ा लेते हैं और उस आदमी के सर पर जोर से मारते हैं वहीं पर उसकी माँ था जाती है इसके बाद हमें कपल को देखते हैं जो अपनी गाड़ी से कहीं जा रहे होते हैं लेकिन तबी वे देखते हैं कि रस्ते में एक जानवर उनके सामने आ जाता है वो जैसे तैसे गाड़ी को संभालती हैं फिर वे गाड़ी से नीचे उतर कर देखते हैं उससे जानवर को कोई चोड तो नहीं लगी थी लेकिन असल में वै कोई जानवर नहीं एक चोटा बच्चा था जिसने एक जानवर का चहरा पहना हुआ था वै चोटा सा बच्चा इंसे मदद मांगता है और भाग कर जंगल की ओर चला जाता है लड़की अपने हस्बेंट को कहती है मुझे के पीछे चली ही जाती है वै चोटा सा बच्चा भाग कर एक पुराने से घर में चला जाता है और लड़की भी उसके पीछे पीछे चली जाती है घर के अंदर चारू तरफ हड़ियां ही हड़ियां थी फिर वै लड़के के जाल में फस जाती है और नीचे गिर जाती है जि इसकी माँ ने इसको एक सीरियल किलर आदमी के पास छोड़ दिया तांकि ये भी कतल करना सीख सके इसके बाद वे आदमी जेड को कहता है इससे लड़की के ओपर तुम कार इंजन गिरा दो वे बच्चा ऐसा ही करता है जिस करन उससे लड़की की दर्दनाक मौत हो जाती है कुछ समय बाद यहाँ पर एक पुलिस ओफिसर आ जाता है जिसका नाम शेरिफ होता है असल में जिस लड़की का कतल हुआ था वे इसकी बेटी थी जिस करन वे काफी गुस्ते में था लेकिन वहाँ पर उन लोगों ने कोई भी सबूत नहीं चोड़ा उस लड़की के बारे में इसके बाद पुलिस ओफिसर बच्चे को अपने साथ ले जाता है पूछताश करने के लिए वहाँ पर जेट की मा भी आ जाती है फिर वह पुलिस ओफिसर कहता है मैं तुम्हारे बच्चे को तुम्हें कभी वापिस नहीं करूगा क्योंकि तुम अच्छे लोग नहीं हो इसके बाद पुलिस ओफिसर जेट को एक मेंटल हॉस्पिटल में भरती करवा देती है इसके बाद हमें 10 साल आगे का सीन दिखाया जाता है और वही होस्पिटल दिखाया जाता है जहांपर जेट को दाखिल कराया गया था जहांपर एक लीजी नाम की लर्स दिखायी जाती है जिसका आज होस्पिटल में पहला ही दिन था उसे डॉक्टर कहता है, यहाँ पर जितने भी बच्चे आते हैं, हम पहले तो उनका नाम बदल लेते हैं, तांकि उन्हें अपनी पुरानी जिन्दकी के बारे में कुछ पता न रहे, वे एक अच्छे इंसान बनकर ही बाहर निकले, इसके बाद हमें मोटा सा लड़का दिखा करते हैं, और वे नर्स उन दोनों को चुड़ा देती है, तब ही एक लड़का नर्स नहीं गुस्टे से बात करने लगता है, तब ही वे मोटा सा लड़का आता है, और उस लड़के को शांत करवा देता है, कुछ समय बाद वहाँ पर डॉक्टर भी आ जाता है, और वे कहते हैं कि हम इन दोनों लड़कों को अपने साथ ले जाएंगे, तब ही नर्स कहती है कि मोटे लड़की की कोई गल्ती नहीं है, वे सिरफ मेरी मदद कर रहा था, तब ही डॉक्टर कहता है, वे बहुत खतनाक बच्चा है, इसने अपने ही माता पीता का कतल किया है, आगे से माँ चाती है, वे कहती है कि मैं अपने बेटे से मिलना चाती हूँ, लेकिन डॉक्टर कहता है, हम किसी भी बच्चे से आपको मिलवा नहीं सकते, आपको कोट के ओर्डर लेने होंगे, इसके बाद जब डॉक्टर लोग मोटे से लड़के को टोर्चर कर रहे थे, तब उसक की माँ सुन लेती है, जिसके बाद वे का नर्स को बेहोश करती है और उससे चाबियां चीन लेती है, उसके बाद सबी बच्चों को आज़ाद कर दिया जाता है, वे मोटा सानर का भी अबाजाद हो चुका था, वे डॉक्टर लोगों को बहुत बुरे टरीके से मारता है, इसके बाद उसे डॉक्टर की मौत हो जाती है। इसके बाद जब नर्स को इसके बारे में पता चलता है तब वे दूसरी नर्स को साथ लेकर निचे बेस्मेंट में चले जाती है। लेकिन वहाँ पर एक आदमी दूसरी नर्स का कतल कर देता है। वैंलीजी को भी मानने लगता है, लेकिन वहाँ पर उसे मोटे से लड़के का दोस्त आ जाता है, और उसे नर्स को बचा लिता है, वैं दोनों वहां से भाग चाती हैं, इसके बाद उने बाहर दो ओर लोग मिलती है वे उनकी गाड़ी में बैठ जाते हैं फिर बाद में बाहर मूटा सा लड़का भी उन्हें मिल जाता है वे भी उनकी गाड़ी के अंदर बैठ जाता है अब इन सबी पागलों में वे बिचारी नर्स अकेली फस चुकी थी ये सारी बाद उस पुलीस ओफिसर को भी पता चल जाती है फिर वे सबी भागे हुए बच्चों को पकड़ने के लिए पूरी फोर्स से लगा देता है इसके बाद वही पागल बच्चे कर रेस्टरेंट में चले जाते हैं वहाँ पर लोगों से गंचीनते हैं उन्हें शूट कर देते हैं इसके बाद वहाँ से वे आगे बढ़ चाते हैं लेकिन वहाँ पर मोटे से लड़के को गोड़ी लग गई थी इसके बाद वे बहुत दूर जाकर एक पूरानी वैन के पास रुप जाते हैं इस वैन के अंदर एक लाज बढ़ी हुई थी लेकिन उनके पास जबरदस्ती करता है, लेकिन वहीं पर उस मोठे से लड़के का दोस्ति यान्य की अच्छा लड़का आ जाता है। दूसरी पागल लड़की को पकड़ लेते हैं उससे पूछते हैं तुम्हारे बाकी साथ ही कहां गए लेकिन वे लड़की कुछ नहीं कहती उस पुलिस ओफिसर को गालिया देने लगती है जिस कारण वे लड़की को गोली मार देता है पुलिस ओफिसर को पता था कि बाकी लो उनकी इनसानी सुगंद महसूस नहीं कर पते और वहां से चली जाते हैं वो का पाकर तीनों दोस्त बाहर निकल जाते हैं बाहर आकर नर्स को एक पुलीस की कार दिखती है वह जोर जोर से आवाज लगाने लगती है हमारी मदद करो फिर मोटे लड़के का दोस्त उसे कहता है तुमें समद करो हो सकता है कि ये पुलीस ओफिसर भी उनके साथ मिले हो उसकी बात सच होती है वह पुलीस ओफिसर अपने साथेों को वापिस बूला लेता है लेकिन वहीं पर मोटा लड़का आकर पुलीस ओफिसर को मारने लगता है लेकिन वह पुलीस ओफिसर मोटे लड लड़के का दोस्त दोनों ही पुलिस की गाड़ी लेकर वहां से भाग चाते हैं। अपने दोस्त की मौत के कारण मोटे लड़के का दोस्त बहुत ही निराश्ट था। उसे बहुत गुसा आ रहा था। कुछ समय बाद उनके पीछे पुलिस फिर लग चाती है। और पुलिस है कि वह पुलिस की गारी में है। पुलिस ओफिसर शेरिफ ने उसे बांद कर रखा है। इसके बाद शेरिफ नर्स को पकड़कर दूसरी तरफ ले जाता है। यह जगे वही थी जहां पर इस पुलिस ओफिसर की लड़की का कतल किया गया था। और उस पुलिस ओफिसर ने उससे लड़के को भी यहीं पर बांदा हुआ था यहां पर हमें पता चलता है कि यह लड़का कोई और नहीं बलकि Z ही था और यह बात Z की मां को भी पता चल जाती है Z की मां जैसे दैसे अपने बेटे को बचा लेती है और नर्स और पुलिस ओफिसर को बंदी बना लेती है फिर वह वही चेंस अपने बेटें जैट को देती है उसे कहती है तुम इन लोगों से बदला लो जैट चेंस उठाता है और उस पुलिस ओफिसर को मार देता है वह नर्स वहां से भाग कर जंगल की तरफ चली जाती है उसके पीछे-पीछे जैट भी चला जाता है रस्ते में नर्स का पेर एक ट्रैप में फस चाता है अगर वहीं पर वह गिर जाती है जैट नर्स को मारने वाला था तब ही नर्स कहती है और अपने लिए एक लेदर फेस तयार कर देता है इस तरह पार्ट मन यहीं पर खतम हो जाता है मुवी अन्बॉक्सिंग बताने वाला है कहानी दि टेक्सस चेंसो के अगले पार्ट की कहानी की शुरुवात में हमें पांच लोग दिखाए जाती हैं कहीं पर शो पर जा रहे थे और में इस एक लड़की का नाम एरिन होता है और बाकी उसके दोस्त होते हैं तब ही उन्हें रस्ते में एक लड़की पैदल चलती हुई दिखाई देती है वै उसे लड़की की मदद करने के लिए गाड़ी रोक देती है एर इन गाड़ी से बाहर निकलती है और उसे लड़की से पूछती है आप कहां जा रही हो लेकिन वे लड़की कुछ नहीं कहती और चलती रहती है फिर वे किसी तरह से लड़की को अपनी गाड़ी में बिठा लेती है वे लड़की सब को यही कह रही थी वे बहुत बुरा इंसान है वे सब को मारतेगा फिर उनकी गाड़ी टेकसस के अंदर आ जा दी है तब वे लड़की कहती है आप गलत रस्ते पर जा रही हो यहाँ पर जाना मौत के मुँँ में जाने के बराबर है जिस कारण वे लड़की गाड़ी को रोकने की बहुत कोशिश करती है लेकिन कार ड्राइवर गाड़ी को जैसे तैसे संभा लेता है और गाड़ी टोक देता है वे लड़की सबी को यही कह रही थी कि आप करत रस्ते पर जा रहे हो आप मेंसे कोई भी जिन्दा नहीं बचेगा ये कहकर लड़की अपने मुग के अंदर गन डालती है और अपने आपको शूट कर लेती है ये देकर गाड़ी के अंदर बैठे सबी लोग दंग रह जाते हैं और रचाते हैं उन्हें अब समझ नहीं आ रही थी कि वैव से लड़की को यहीं शोड़ दे या पुलिस में कम्प्लेंट करे बहुत देर सोचने के बाद वैसे नतीचे पर पहुँचते हैं कि हमें पुलिस को सूचना देने ही चाहिए पुलिस हमारी मदद जरूर करेगी लेकिन उन्हें ये पता नहीं था कि ऐसा करना उन पर ही बाफ़ी पढ़ सकता है फिर वै inclusion पर जाते हैं वहाँ उन्हें एक लेड़ी मिलती है वै उसे लेड़ी को सारी बातें बताती है तब लेड़ी पुलिस को फॉन करती है और वे कहती है कि पुलिस वाले तुमें एक फैक्टरी के अंदर मिलेंगे तुमें वहाँ पर जाना होगा सभी लोग सोचते हैं कि पुलिस फैक्टरी में क्या काम करेगी लेकिन उनके पास और कोई दूसरा रस्ता भी नहीं होता इसलिए वे उस फैक्टरी के अंदर चले जाते हैं लेकिन उस फैक्टरी के अंदर उन्हें कोई भी दिखाई नहीं देता वहाँ पर उन्हें एक चूटा सा बच्चा छूपा हुआ मिलता है वे उन्हें कहता है कि आपको पुलिस वाला यहां नहीं मिलेगा आपको पुलिस वाला अपने घर पर ही मिलेगा इसलिए वे बच्चा उनको उस पुलिस वाले के घर का पता बता देता है फिर एरिस और उसके साथ उसके दोस उस पुलिस वाले के घर पहांचाते हैं लेकिन वहाँ पर उन्हें एक बज़र्ग आदमी दिखाई देता है वे बज़र्ग आदमी एरिस को कहता है तुमेरे साथ घर के अंदर आजाओ लेकिन ये लड़का बाहरी खड़ा देगा एरिस घर के अंदर चलिचाती है वे बज़र्ग आदमी कहता है वे पुलिस वाला अभी तो यहाँ पर नहीं है लेकिन मैं उसे कॉल करता हूँ उसे पूछता हूँ एरिस को घर के अंदर गए काफी वक्त हो चुका था इसलिए उसका दोस्त घर के अंदर एरिस को ढूने के लिए चला चाता है लेकिन तब ही वहाँ पर एक अखतनाख आदमी हमें दिखाते हैं जिसका नाम लेदर फेस होता है लेदर फेस आता है और उसे लड़के के उपर जोरतार हमला करतेता है वहीं पर उसे मौत के घाट उतार देता है उसके बाद एरिस घर से बाहर आती है उसे वे लड़का नहीं मिलता मैं सोचते है कि शायद वे वापिस उसी फैक्टरी में चला गया होगा क्योंकि पुलिस वाला फॉन पर कह रहा था कि अभी मुझे एक आदा गंटा लग जाएगा इसलिए एरिस फैक्टरी में चली जाती है फैक्टरी में जाकर एरिस अपने दोस्तों से पूछती है कि मैं लड़का वापिस क्यों आ गया जो मेरे साथ घर में गया था तब उसके दोस्त कहते हैं यहाँ पर तो कोई वापिस नहीं आया जिस कारण उन्हें उसे लड़के की चिंता होनी शुरू हो जाती है इसलिए फैक्टरी के इदर उदर उसे लड़के को ढोड़ना शुरू कर देती है तब उन्हें काड़ी के अंदर एक तस्वीर मिलती है उस तस्वीर में वही लड़की थी जो मुवी के स्टार्टिंग में अपने आपको गोली मार लेती है इसलिए वैस सोचते हैं कि शायद उसी घर में हमारा दोस्त चला गया होगा इसलिए एरिस अपने एक दोस्त के साथ उसी घर में दोबारा चली जाती है लेकिन तबी बूड़ा आदमी घर के बहारी बैठा होता है एरिस चलाकी से उस बुज़रक आदमी को अपनी बातों में लगा लेती है और पीछे से उसका दोस्त घर के अंदर चला जाता है उसका दोस्त एक ऐसे कमरे में पहुंच जाता है जहां पर चारों तरफ बसमास के टुकड़े ही टुकड़े थे वहां पर ये सब कुछ देखकर वेठर चाता है गलती से उसके हाथ से कोई समा नीचे गिर चाता है जिसकी वेठर से बुज़रक आदमी और एरिस घर के अंदर चले चाते है वे बुज़रक आदमी दोनों को देकर बहुत कुस्ता होता है आरूची आवाज में पुकारता है बाहर आजाओ इन दोनों को खतम करतो उसी वक्त वहां पर लेठर फेस आचाता है उसके हाथ में चेहन सोती किसी तरह से एरिस तो से घर से भाग निकलती है लेकिन उसका दोस्त वहीं पर फस चाता है वे लेठर फेस उसका पाउं काट देता है इसके बाद लेठर फेस लड़के को एक कमरे के अंदर ले जाता है वहाँ पर उसे एक कील के साथ उपर टांग देता है और उसके कटे हुए पैर पर नमक लगाता है तब हम देखते हैं कि जो लड़का पहले से घर में आया था उसका चहरा लेदर फेस उतार चुका था और उसके चहरे को मशीन के दुवरा सिलाई कर अपने लिए एक नया लेदर फेस बनाता है तब ही हम लेदर फेस को देखती है जो अपना मास्क उतारता है उसका चहरा बहुत ही जादा बेहन था इसके बाद एरेस वापस फेक्टरी में आ जाती है अपने दोस्त को वहाँ से निकालने की कोशिश करती है लेकिन तब ही उनकी गाड़ी स्टार्ट नहीं होती उसी वक्त वहाँ पर पुलिस वाला भी आ जाता है पुलिस वाले को देखकर सभी लोग थोड़ा रिलैक्स फील करते है लेकिन पुलिस वाला उनकी गाड़ी में ट्रक्स देखता है ट्रक्स देखकर वह काफी जादा गुस्ने में आता है और उन्हें गाड़ी से बाहर निकाल लेते है और जमीन पर लिटा देता है बाद में वेकल लड़के मॉर्गन को उठाता है और गाड़ी के अंदर बैठा देता है तब वे मॉर्गन से पूछता है मुझे बताओ कि उससे लड़की ने किस तरह से आत्मत्य की तब पुलिस ओफिसर उससे गन देता है और मॉर्गन को कहता है मुझे बताओ उससे लड़की ने किस तरह से आत्मत्य की मॉर्गन को पुलिस ओफिसर कहता है तुम अपने मूँ में उससे तरह गन को डालो और ट्रिकर को दबा दो मॉर्गन बहुत सादा ट्रक चाता है वेगन को उस पुलिस आफिसर पर तान देता है ट्रिगर भी दबाह देता है लेकिन गन में गोली ही नहीं होती इसके बाद पुलिस आफिसर मौर्गन को अपने साथ गाड़ी में बठाता है और लेदर फेस के घर छोड़ देता है तब ही एलिस और उसके साथ उसकी दोस भागने की कोशिश करती है वै जैसे तैसे गाड़ी को स्टार्ट तो कर लेते हैं लेकिन गाड़ी आगे चाकर किसी चीज से टकरा जाती है और उसका एक टालेर बाहर निका जाता है लेकिन उसी वक्त वहाँ पर लेदर फेस आ जाता है और चेंसो चलाने की कोशिश करता है एरिस की दोस्त को लेदर फेस बाहर लिका लेता है और उसे बीचो बीचे कार देता है एरिस से ये सब गाड़ी में बैट कर देख रही होती है वह उसे कहती है कि तुम ऐसा मत करूँ लेकिन लेदर फेस किसी की बात नहीं सुनता लेदर फेस ने एरिस के एक दोस्त का चेहरा उतार कर अपने मूग पर डाल रखा था ये देकर एरिस सब बहुत तर टर चाती है और गाड़ी से बाह निकलकर जंगल की और भागने लगती है लेकिन लेदर फेस उसका पीछा नहीं छोड़ता और जंगल की तरफ वागता है फिर एरिस किसी तरह से भाग कर एक वैन की और चाती है उस वैन के अंदर दो महिलाई थी जो मा बीटी थी एरिस उसे घाड़ी के अंदर जाती है और दोनों को सारी बात बताती है लेकिन तब ही वैन महिलाई एरिस को कहती है लेदर फेस दिल का बुरा नहीं है बस उसका चहरा बहुत खराब है जिस कारण वे लोगों का चहरा उखाड कर अपने मूँ पर चड़ा लेता है वैं किसी को उसे जादा नुकसा नहीं पहुंचाता और वैं महिलाई एरिस को चाही पिलाती है उन महिलाउं के पास एक बच्चा भी था लेकिन तबी एरिस को एक तस्वीर मिलती है उस तस्वीर में वही लड़की थी जो लड़की उनकी गाड़ी के सामने आ गई थी उस तस्वीर में वही बच्ची थी जो बच्ची उससे महिला के पास थी एरिस समझ आती है कि वे गलत लोगों के पास फस्त कई है इसलिए वे वे वहाँ से बागने की कोशिश करती है लेकिन तब ही वे जमीन पगे उचाती है क्योंकि उन महिलाओं ने उनकी चाही के अंदर कुछ मिला दिया था अब हमें ये पता चलता है कि ये सबी लेदर फेस के साथ हम मिले हुए है जब एरिस को होश आती है तब हम देखती है कि उसके चालों तरफ लोग होते है वही महिलाओं वही बज़र्ग आदमी भी उसके साथ होते है तब हमें पता चलता है कि ये सबी लोग लैदर फेस की फैमिली है लैदर फेस की माँ एरिस को बताती है मेरे बेटी के अंदर एक बीमारी है जिसके कारण उसका चहरा बिकर गया और मेरे बेटे को कोई भी पसंद नहीं करता था इस करण इसे जगे पर हम अकेले रहती है तब ही वहाँ पर लैदर फेस आ जाता है एरिस को उठाकर नीचे बेसमेंट में फेंग दीता है बेसमेंट में सारी चीज़े अजीब से अजीब पड़ी हुई है उसका दोस्त भी वहाँ पर होता है जो एक चेन के साथ टंगा हुआ था और दर्द के करण ढो रहा था एरिस उसे वहाँ से अजाद कराने की कोशिश करती है लेकिन उसकी तकलीफ और सादा बढ़ रही थी तब ही उसका दोस्त एरिस को कहता है मुझे तुम मार दो इतना दर्द में परताश नहीं कर सकता इसलिए एरिस अपने दोस्त को मार देती है लेकिन अभी एरिस को अपना दोस्त मॉर्गन भी दिखाई देता है मॉर्गन एक टब में बैठा होता है उसके पीट पर भी वही निशान बना हुआ था ऐसा लग रहा था कि उससे भी हुग के साथ टंगा गया है एरिस मॉर्गन को टब से बाहर निकालती है और वही पर वे लड़का भी आ जाता है जो लड़का उन्हें फैक्टरी में मिला था वे लड़का उन्हें बाहर आने में मदद करता है लेकिन उसी वक्त वहाँ पर लैदर फेस आ जाता है और उन पर हमला करता है वे लोग वहाँ से नीचे जैसे तैसे कर बच जाते हैं बाहर निकल जाते हैं एक घर की अंदर वे जाकर छुप जाते हैं लेकिन लेदर फेस ने उनका पीछा अभी तक नहीं चुडा था वे एक घर की अंदर जाकर छुप जाती हैं लेकिन तबी वहाँ पर मारने की कोशिश करता है लेकिन तबी वहाँ पर मॉर्गन आ जाता है और एरिस को बचा लेता है लेकिन तबी लैदर फेस मॉर्गन को एक चेन के साथ उपर टांग देता है उसे मार देता है तबी एरिस वहां से भाग चाती है आगे चाकर उन्हें कुछ तार दिखाई देती है एरिस तो उसे असानी से पार्क लेती है लेकिन लैदर फेस का पैर उन तारों में फस जाता है वह नीचे गिर जाता है लेकिन तबी उसके चेन सो उसके पैर पर ही चल जाती है और वह गाहिल हो जाता है तबी एरिस रोड पर पहुंचती है वहां पर एक गाड़ी आती उसे दिखाई देती है लेकिन वे गाड़ी उसकी मदद नहीं करती आगे निकल जाती है एरिस फिर अपनी जान बचाने के लिए कि उस उनसान फैक्टरी के अंदर चली जाती है लेकिन लेदर फेस भी उसी फैक्टरी के अंदर पहुंच जाता है एरिस के पीछे पड़ जाता है लेकिन तबी एरिस के हाथ एक बहुत बड़ा चाकू लग चाता है वै उसे चाकू की मतलब से लेधर फेस का हाथ कार दीती है फिर वै रोड पर शाती है वहाँ पर उसे एक ट्रक आता हुआ दिखाई देता है फिर वै ट्रक वाला लड़की को देखा रुक चाता है और एरिस ट्रक के अंदर बैठ चाती है एरिस नोटिस करती है कि वै ट्रक वाला उसी गैन स्टेशन के और जा रहा है तब एरिस उसे कहती है तुम गलत रस्ते बर जा रहे हो यहाँ पर मत चाओ तब ही हमें बता चलता है कि मूवी के स्टार्टिंग में वो लड़की ऐसा क्यों कह रही थी फिर एरिस सब बहुत कोशिश करती है उसे ट्रक ट्राइवर को रोकने की लेकिन वे ट्रक ट्राइवर के एंस्टेशन पर पहुंच आता है फिर एरिस ट्रक से वाहर निकलती है और देखती है कि लैदर फेस का सारा परिवार उससे बच्ची के पास होता है लेकिन तब ही सारे उससे बच्ची को छोड़कर बाहर निकल जाते है एरिस समोका पाकर उससे बच्चे को उठाकर अपने साथ ली जाती है तबी वे पुलिस वाला भी वहाँ पर आजाता है Aries को ट्रक में धूणने की कोशिश करता है लेकिन Aries ट्रक में नहीं थी बलकि वे गाड़ी में थी Aries उसे गाड़ी की मदद से पुलिस वाले को कुछल देती है उसे मार देती है तब एरिस और उस बच्चे की चान बच्चा दी है वैदनों उस शहर से बहा निकल जाती है यहीं पर इस मुवी का ये पार्ट भी खतम हो चाता है मुवी अन्बाक्सिंग देखने के लिए आपका धन्यवाद